कहा तो यहाँ पर Bhagat Singh जी ने भी है। उनको जब फांसी दे रहे थे, फांसी दिया जा रहा था, तो उनके जो भी गार्ड थे, कौन, चतर सिंह, उन्होंने आग्रह किया फांसी पर चढ़ते चढ़ते ही आप वाहिगुरु का नाम तो ले लीजिए कम से कम। कौन? Bhagat Singh से, जो कि एक सरदार जी हैं, और जो वाहिगुरु, समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है सरदारों में ये बोलना, लेकिन उन्हें भी मान सम्मान के साथ ठुकरा दिया कि भाई मैं नहीं बोल सकता। जनाब नूर अहमद की इस कथन का समर्थन किया, किनका? जनाब नूर अहमद। तो सभी देशवासियों को जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, हर हर महादेव, जय श्री राम, जय वाल्मीकि जी, जय संत रविदास जी, जय भीम। इस वीडियो में जो बात मैं बताने जा रहा हूँ, जो आपके सामने बात रखने जा रहा हूँ, ये मेरी बात नहीं है। ये जितनी भी बातें हैं ये अपने जो हमारे शहीद Bhagat Singh जी, जो कि हर क्रांतिकारी के लिए एक प्रेरणा स्रोत है, इस किताब के माध्यम से मैं बोलूँगा, जो कि संपादक जो इनके हैं, ठीक है, इनका नाम है श्याम सुंदर सिंह। अगर आप देख सकते हैं तो मैं स्क्रीनशॉट भी फोटो वगैरह खींच के लगा दूंगा, क्या है, कहाँ है, कैसे है, सब कुछ, ठीक है। अ, इसमें है क्या है, ये किताब जो है Bhagat Singh की, मैं नास्तिक क्यों हूँ। तो पहले ही मैं क्लियर कर देता हूँ कि जैसे ही आप जितने भी आते हैं इसकी मैं सीरीज लेकर आऊंगा, ठीक है, एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, ये बुक जितने पार्ट में खत्म हो जाए मैं करूंगा। लेकिन हाँ, अपने जिंदगी का आपको सिर्फ पाँच मिनट देना है, सिर्फ सिर्फ पाँच मिनट। तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ सुनने को मिलेगा, बहुत कुछ जानकारी मिलेगी। साथ ही साथ इसके साथ ही साथ जो Bhagat Singh जी का नाम लेकर जो मैंने इस किताब को पढ़ा, तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि Bhagat Singh ने कही नहीं थी, लेकिन इन लोगों ने जो कि इनको, अ, प्रसारित किया, प्रकाशन किया, जि-, जिन्होंने भी, उन्होंने बहुत गलत तरीके से, मुझ-, मुझ-, मुझे ऐसा लगा, बाकी सबकी अपने अपने विचार है, मुझे इसमें कुछ जो गलत लगा वो मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूँगा। क्योंकि सबसे पहले अगर कभी भी हिंदू धर्म को, अ, थोड़ा साइड करना, हिंदू धर्म ही नहीं सबको, किसी की भी पा-, पाखंडवाद को अगर खत्म करने की बात आती है, बोलने की बात आती है, या पाखंडवाद पर बोलता है, या खास करके हिंदू धर्म जो सनातन है अपना, उस धर्म के बारे में अगर कोई, अ, जो उस छोड़ने की बात करते हैं, तो सबसे पहले आता है, पहले जो फोटो बन में बनता है वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी कि बाबा साहब। भले ही उन्होंने काम सभी के लिए किया है, सभी के लिए किया, किसी भी, अ, जाति विशेष धर्म के लिए नहीं किया, उन्होंने सबके लिए किया। लेकिन हाँ, जो भी, अ, शोषित थे, वंचित थे, उनके लिए थोड़ा, उनके लिए थोड़ा ज़्यादा किया, और करना भी बनता है। तो उनको लेकर जो सबसे पहले होता है ना, नास्तिक मतलब क्या, सबसे पहले बा, बाबा साहब का फोटो बनता है। लेकिन ऐसा नहीं है भाई, वो बातें हमें Bhagat Singh से भी सीखने को मिलती है। मैं तो धार्मिक हूं और अंत तक धार्मिक रहूंगा, सनातन के साथ रहूंगा, हिंदुत्ववादी रहूंगा सब दिन, चाहे जिंदगी में मुझे कुछ भी हो जाए। भले ही जाति एक चमार जाति से आता हूं, लेकिन हाँ ऐसा नहीं है कि अगर कोई दलित है या बहुजन समाज है या फिर चमार जाति से आता है तो वो हिंदुत्व का विरोधी ही होगा। या मेरा तो ऐसा कुछ नहीं है भाई, मेरे बगल में ही बजरंग बली जी है, ठीक है, हाथ में कलावा सब देख रहे हो, ये सब होता है। तो ये मेरा परिचय था, लेकिन अब मैं चाहूँगा कि इस बुक के माध्यम से थोड़ा बहुत आपको पढ़ के सुनाता हूँ, ठीक है, पढ़ के सुनाऊंगा और आपको थोड़ा, आपके पास उतना टाइम नहीं है कि आप जाकर इसको पढ़ पाएंगे, इसलिए मेरी वीडियो पाँच मिनट देख लीजिए, बस सिर्फ पाँच मिनट। इस पुस्तक का मूल उद्देश्य, जो इस पुस्तक के बारे में जो होता है, परिचय जिसको बोलते हैं, भूमिका जिसको बोलते हैं, वो देखिए थोड़ा। इस पुस्तक का मूल उद्देश्य अपनी युवा पीढ़ी को शहीद Bhagat Singh के विचार व दर्शन से अवगत कराना है, जो कि शोषित और वंचित समाज की मुक्ति के लिए अति आवश्यक है। समझ रहे हैं, यहाँ सबसे पहले जातिवादी, जो ये जो भी इंसान है जातिवादी, यहाँ पर दिखा दिया किसके, शोषित, आ, क्या बोल रहे हैं ये, शोषित और वंचित समाज की मुक्ति के लिए आवश्यक है। उस टाइम शोषित और वंचित समाज कौन था आप अच्छे से जानते हैं, जो बहुजन समाज होता है, जो छोटी जाति के लोग होते हैं, जो संवैधानिक तौर पर, मैं नहीं बोल रहा भाई, संवैधानिक तौर पर भी जातियां आती है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं बोल रहा हूं, तो ये उनके लिए खास करके है, जिससे युवा पीढ़ी Bhagat Singh जैसे युवा सम्राट को वैचारिक रूप से मनोसात करके छुआछूत, सांप्रदायिकता व उत्पीड़न आदि केंद्रित वर्चस्ववादी विचारों से अपने मस्तिष्क को मुक्त करके अपना स्वास्थ्य वैचारिक विकास कर सके, मतलब स्वस्थ वैचारिक विकास कर सके और देश प्रेम की भावना अपना कर देश का भविष्य तय करने में अपनी सकारात्मक भूमिका निभा सके। ये है इसका मेन क्या था। Bhagat Singh चाहते ही थे कि ये छुआछूत जो भी होता है, शोषित शोषण, बहुत शोषण होता था भाई, आप भी ये इतिहास से कोई छिपा है नहीं, और कोई छिपाना चाहेगा तो भी नहीं छिपेगा। धूप ही मेरे पे आना था, खैर छोड़ो। तो खास करके ये इसी बात पर जोर दे रहे हैं इस बुक के माध्यम से। लेकिन अभी शुरुआत में बस इस बुक में अच्छी अच्छी बातें आपको देखने को मिलेगी, लेकिन असली जो जहर उगला है ना, Bhagat Singh के माध्यम से उगला है, Bhagat Singh ने नहीं उगला है। अरे भैया वो तो महान आत्मा थे, ठीक है। तो मैं आपको दिखाऊंगा अभी क्या क्या और आगे है। इनका मेन यही था कि जो भी हो, जो भी शोषण शोषित हैं, ये मन में निकाल दो छुआछूत की भावना, ये जितने भी गलत तरह की भावना थी ये निकाल दो। इनका बाबा साहब, ये हमारे जो Bhagat Singh ji थे, इनके इनका कहना है। Bhagat Singh की रचनाओं में सबसे महत्वपूर्ण दस्तावेज उनका लेख मैं नास्तिक क्यों हूं।
में धर्म, ईश्वर और संप्रदाय संबंधी स्पष्टता का कोई आधार ही नहीं बचा जिसका उत्तर उन्होंने ना दिया हो। समझ रहे हैं? इस किताब में ऐसा कोई भी सवाल जो होता है इस देखने के बाद आपको पढ़ने के बाद नहीं बचेगा। किससे रिलेटेड? धर्म, जो धर्म में आस्था रखते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के हो, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी, ठीक है। इनका किताब के माध्यम से बोल रहा हूँ भाई, मेरे कोई, मेरा कोई कथन नहीं है। इस लेख की रचना 5 से 6 अक्टूबर 1930 को हुई थी। 5 या 6 अक्टूबर, 5-6 अक्टूबर को 1930 में हुई थी इसकी रचना। अपने विचारों पर दृढ़ रहते हुए फांसी चढ़ते वक्त वाहे गुरु को याद कर लेने की गार्ड चतर सिंह की प्रार्थना को भी Bhagat Singh ने प्यार और सम्मान के साथ ठुकरा दिया था। ठीक है, अब समझिए Bhagat Singh, ये लोग बहुत अभी के टाइम में जो लोग आते हैं, जो अपने आप को नवबौद्ध अंबेडकरवादी कहते हैं या नास्तिक कहते हैं, ये सीधा ही दूसरे सारे भगवान सारे धर्मों को लेकर क्या करेंगे, गलत बोलना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन यहाँ पर कहा तो यहाँ पर Bhagat Singh जी ने भी है, उनको जब फांसी दे रहे थे, फांसी दिया जा रहा था, तो उनके जो भी गार्ड थे, कौन, चतर सिंह, उन्होंने आग्रह किया कि कम से कम मरते मरते, मतलब फांसी पर चढ़ते चढ़ते, माफ़ कीजिएगा, ठीक है, फांसी पर चढ़ते चढ़ते ही आप वाहे गुरु का नाम तो ले लीजिए कम से कम। कौन? Bhagat Singh से, जो कि एक सरदार जी हैं, और जो वाहे गुरु, समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है सरदारों में ये बोलना, लेकिन उन्हें भी मान सम्मान के साथ ठुकरा दिया कि भाई मैं नहीं बोल सकता। आगे लिखते हैं, अछूत समस्या जैसे लेख और फांसी चढ़ने के दिन जेल के दलित कर्मचारी से रोटी बनवाकर खाने और उसे मां की तरह बेबे कहकर संबोधित करने से भारत के बहुत बड़े जनसमूह दलित वर्ग ने भी डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बाद यदि किसी और को अपना प्रिय माना है तो वह है Bhagat Singh. सामाजिक परिवर्तन के हित को दृष्टि में रखकर दलितों को जागृत आह्वान करते हुए Bhagat Singh ने इस संदर्भ में बंबई काउंसिलिंग के सदस्य जनाब नूर अहमद के इस कथन का समर्थन किया। किनका? जनाब नूर अहमद, उनका कथन जो भी बंबई में हुआ था, तो उसे जो कथन देखे क्या कहता है आगे, जब हम एक मनुष्य को पानी पीने के कुएं, जब हम एक मनुष्य को पानी के कुएं से पानी नहीं देते हैं, मंदिर में प्रवेश नहीं करने देते हैं, विद्यालय में पढ़ने का अधिकार नहीं होता है, नहीं देते हैं, आम सड़क पर चलने नहीं देते हैं, उनसे छुआछूत करके उन्हें अस्पृश्य घोषित कर देते हैं, तो हमें अंग्रेजों से आज़ादी मांगने का कोई अधिकार नहीं है। Bhagat Singh जी, ये नूर अहमद जी जो हैं वो कहते हैं कि जो भी है उस टाइम जो था हिंदू धर्म, खास करके ये हिंदुओं पर टारगेट कर रहे हैं, हिंदुओं को जो भी उनकी कुरीतियां थी, हिंदू धर्म में जो गलत था उनको हटनाने को कह रहे हैं कि मतलब एक कुएं से पानी नहीं पीने देना दिया जाना। ये तो आप सभी जानते हैं कि ये सच था और ये था ही, इसमें गुस्सा होने वाली कोई बात है नहीं, ठीक है। अब ये व्यवस्था जब हो, अंग्रेजों के आने के बाद हो या मुगलों के आने के बाद हो, कभी भी हो, लेकिन थी। करने वाले कौन थे? हमारे ही अपने हिंदू भाई लोग थे। तो इससे वो नहीं करना है, कटना नहीं है कि भाई ये क्या कर दिया, ये क्या बोल रहे हैं। जो सच था वो बोल रहे हैं, लेकिन कौन बोल रहे हैं? नूर अहमद जी, ठीक है। आगे भी है, ऐसा नहीं है कि नूर अहमद जी कह के निकल लेंगे, ना ना, इनका भी दिखाएंगे, क्योंकि हम बोलने आए तो सबके लिए बोलेंगे भैया। मंदिर में भी प्रवेश नहीं करने दिया जाता था, बात सही है। और हाँ, ये मंदिर में प्रवेश करने जो वाली बात है ना, इसीलिए तो मैं चार धाम बारह ज्योतिर्लिंग की यात्रा कर रहा हूँ और दिखाना चाहता हूँ कि जो एक टाइम था अब वो नहीं है, अब बहुत चीज़ें बदल गई है। जैसे कि क्या बोल रहा है यहाँ, सबसे पहले कुएं से पानी पीने नहीं देते थे। हम पीते हैं भाई, हमें कोई भी, हम तो भाई हमारे बहुत सारे दोस्त हैं, चाहे राजपूत ब्राह्मण बहुत बहुत है, ठीक है, जो कि हम लोग साथ खाना पीना खाते हैं, उसके घर पे जाते हैं, उनके घर पे आ, कभी ऐसा नहीं होता। जो भी हमसे जो संवैधानिक तौर पर बड़ी जातियों में आते हैं, ठीक है, वो भी हमारे यहाँ पर आते हैं, खाते पीते हैं, सब कुछ चलता है। तो ये तो खत्म हो गया। मंदिर में प्रवेश नहीं करने देते हैं, यही मंदिर में प्रवेश, यही सब बोल बोल के, यही किताब के जरिए बोल बोल के ना, ये आज की राजनीति सीखते हैं ये लोग, चाहे आज के नेता हो जाएं जो अपने आप को दलितों के मसीहा कहते हैं या जो भी है, दलितों को जो अपने अंदर मिलाना चाहते हैं, तो ये यही सब बोलकर, तो यही तोड़ने के लिए मैं चार धाम बारह ज्योतिर्लिंग की यात्रा कर रहा हूँ, वो भी साइकिल से। बहुत जल्दी शुरू करने वाला हूँ, वो उसकी वीडियो भी आ जाएगी। शुरू तो कर चुका हूँ, लेकिन होता है ना कि लोकेशन नहीं बताना है, तो बस। विद्यालय में पढ़ विद्यालय में पढ़ने का अधिकार नहीं था, नहीं देते थे, नहीं देते थे उस टाइम। अब लेकिन उस टाइम का कथन को, उस टाइम का जो सिचुएशन था, उस सिचुएशन को आज ये लोग यूज करते हैं बोल बोल करके। तो भाई जो था खत्म हो रहा है ना, बहुत दूर तक खत्म हो चुका है। आप किस विद्यालय में पढ़ना चाहते हैं? अगर आपके पास पैसे हैं तो आप जा सकते हैं, खुलेआम पढ़ सकते हैं। मैं पढ़ सकता हूँ, मैंने सरस्वती शिशु विद्या मंदिर के स्कूल से पढ़ा है, ठीक है, जहाँ पर सारे टीचर्स भी ब्राह्मण थे, पढ़ने वाले ज़्यादातर बच्चे भी ब्राह्मण थे, और वो ब्राह्मण टोला में भी था, ब्राह्मण मोहल्ले में भी था। लेकिन मुझे आज तक कभी ऐसा कुछ नहीं दिखा। मेरे अंदर काबिलियत थी, तो मैं जब तक मैंने पढ़ा वहाँ पर उस स्कूल में, सरस्वती शिशु विद्यालय में, सरस्वती शिशु मंदिर विद्यालय में, मैंने सब दिन आठ साल लगभग पढ़ा था मैंने। आठ साल तक मैं मॉनिटर रहा पूरे स्कूल का, जिसको सेनापति बोलते हैं, वो रहा मैं।
तो ये कहते हैं कि जो भी ये छुआछूत की भावना रखते हैं, मंदिरों में जाने नहीं देते हैं, रोड पर चलते हैं, तो वहां पर भी आपसे क्या कर जाता है, अलग रोड, मतलब रोड पर भी चल नहीं सकते आप, पीछे झाड़ू बांध के चलना पड़ेगा, हटा मतलब कि आपके पैर के निशान भी नहीं पड़ने चाहिए। तो भाई ये सब उस टाइम था, लेकिन Bhagat Singh जी कह रहे हैं तो भैया कुछ सोच समझ के ही कह रहे हैं, उनका वो सहमति देते हैं, नूर अहमद साहब का सहमत है उनसे। तो अगर जो भी ये सब भावना आज भी रखते हैं उन्हें आज़ादी मांगने का कोई हक नहीं है। फिलहाल इस वीडियो में यहीं तक, अगली वीडियो बहुत जल्द कल शाम छह बजे आएगी। और हाँ, इस किताब में अभी बहुत कुछ ऐसा बाकी है जो कि उस टाइम का सिचुएशन था और जो अभी का सिचुएशन है, दोनों को मैं मिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, हिंदुत्व को एक करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है बटेंगे तो कटेंगे। तो अगर इस सीरीज में आप हमारा साथ देना चाहेंगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और जो वास्तविकता है उनसे पहचाने पहचानवाने की कोशिश कीजिएगा, जो भी भ्रमित करते हैं लोगों को। तो प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, एक कमेंट जरूर करें कि भाई आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्योंकि ये अधूरा छोड़ रहा हूँ आगे निकलने के लिए, ठीक है। अगली वीडियो कल शाम छः बजे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।